Hello friends, welcome to easy food making dot com. आज हम नॉर्थ इंडियन स्टाइल स्नैक्स बनाने जा रहे हैं bread pakora, जो street food है। नॉर्थ इंडिया में कहीं भी आपको स्ट्रीट फूड में bread pakora ज़रूर मिलेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना स्पाइसी चटपटा bread pakora. Bread pakora बनाने के लिए सबसे पहले हमने पैन रख दिया, गैस पे गर्म हो गया है। हम इसमें वन टेबल स्पून मस्टर्ड oil डालेंगे। ये हमने वन फोर्थ टी स्पून खड़ी धनिया लिया है, सेम क्वांटिटी में सौंफ और ज़ीरा लिया है। इन तीनों चीज़ों को हम ऑयल में डाल देंगे। वन ग्रीन चिली लिया है जिसको बारीक कट कर लिया है, इसको भी डाल देते हैं। हाफ अनियन लिया है जिसको हमने बारीक कट कर लिया, इसको भी डाल देते हैं। हाफ टी स्पून हमने जिंजर गार्लिक लिया है जिसको दरदरा कूट लिया है। आप चाहे तो पेस्ट भी ले सकते हैं, पर दरदरा कूट के डालने से टेस्ट और ज़्यादा अच्छा लगेगा। वन टेबल स्पून फुल धनिया powder, one fourth teaspoon turmeric powder, half teaspoon garam masala लिया है, one fourth teaspoon chilli powder लिया है, वन फोर्थ टीस्पून सॉल्ट या टेस्ट के अनुसार आप सॉल्ट का यूज़ कर सकते हैं। वन फोर्थ टीस्पून आमचूर पाउडर लिया है, इसे भी डाल देंगे। सारी चीज़ों को, सारे मसालों को अच्छे से भून लेंगे। ये हमने तीन बड़े उबले हुए आलू लिए थे जिनको मैश कर लिया है, इनको भी डाल देंगे। ये हमारा bread pakora का मसाला तैयार हो रहा है। दो मिनट तक हमने सारी चीज़ों को अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें थोड़ी सी हरी कटी धनिया डाल देंगे। मसाला हमारा रेडी है, हम इसको एक साइड रख देते हैं, गैस ऑफ कर देते हैं। bread pakora बनाने के लिए अब हम बेसन का घोल बनाएंगे। ये हमने एक कटोरी फुल बेसन लिया है, इसको डाल देंगे। One fourth teaspoon chilli powder और सेम क्वांटिटी में धनिया पाउडर, सॉल्ट, टर्मरिक पाउडर, गरम मसाला और जीरा, इन सारी चीज़ों को हम इसमें मिला देंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए एक घोल तैयार कर लेंगे।
थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए करना है, अदरवाइज ज़्यादा पानी गिरने से इसमें लम्स आसानी से नहीं जाएंगे। टोटल हाफ कप पानी हमने यूज़ किया है, बिल्कुल लम्स फ्री रहना चाहिए। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। ये रेडी है। हम एक तरफ रिफाइंड ऑयल गर्म होने के लिए रख देते हैं। जब तक हमारा ऑयल गर्म हो रहा है तब तक हम bread pakora बना के रेडी कर लेते हैं। उसके बाद डीप फ्राई करेंगे। हमने यहाँ पे फोर स्लाइसेस Bread लिए हैं, वाइट Bread लिया है। मसालों को हम अच्छे से लगा देंगे। उसके ऊपर ये दूसरा स्लाइस Bread रख के थोड़ा सा दबा देंगे दोनों तरफ से। हम मिनी bread pakora बना रहे हैं, अगर आप बड़ा bread pakora बनाना चाहते हैं तो इसमें दो पीस ही करें। हम मिनी बनाएंगे इसलिए इसमें फोर पीसेस करेंगे। बड़े पीसेस कुछ इस तरह से बनते हैं जो कि बेसिक हैं। स्ट्रीट फूड में आपको इसी तरह से bread pakora मिलेगा। मिनी करने के लिए हम इसको फोर स्लाइस में बना देंगे कुछ इस तरह से। इसी तरह से हम दूसरे Bread भी रेडी कर लेते हैं। सारे Bread को हमने स्टफ कर लिया है। अब हम डीप फ्राई करेंगे। डीप फ्राई करने के लिए हमने ये जो घोल बनाया है इसमें Bread को डिप करके अच्छे से चारों तरफ लगा लेंगे और डायरेक्ट इसको गरम तेल में डालेंगे। एक बार में जितने आएंगे हम डाल देंगे उतने। थोड़ा थोड़ा तेल ऊपर भी डालेंगे और ये जब खुद से ऊपर उठ जाए तब हम इसको पलट देंगे। हमने लोहे की कढ़ाई ली है, आप कोई भी कढ़ाई का यूज़ कर सकते हैं, बट स्ट्रीट फूड में यूजली लोहे की कढ़ाई यूज़ होती है जिसमें टेस्ट इसका बढ़ जाता है। आप देख सकते हैं ये ब्रेड पकौड़े ऊपर से उठ गए हैं और हम इनको पलट देंगे। लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है। ब्रेड पकौड़े गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं और हम इनको निकाल लेंगे। इसी तरह से जो बचे हुए हैं उनको भी हम डीप फ्राई करेंगे। सारे ब्रेड पकौड़े डीप फ्राई करके हमने निकाल लिए हैं। अब हम इसको सर्व करेंगे। गर्मा गर्म bread pakora बनके तैयार है। हमने इसको हरे धनिया की चटनी के साथ सर्व किया है। आप लहसुन की चटनी के साथ भी इसको खा सकते हैं, दोनों के साथ ही बहुत अच्छा लगेगा। स्पेशली आप ग्रीन चिली ना भूलें। ये फ्राइड ग्रीन चिली है जो नॉर्थ इंडियन में समोसे, पकोड़े या bread pakora कुछ भी हो उसके साथ चटनी मिले ना मिले, ये ग्रीन चिली आपको ज़रूर मिलेगी, जो मुझे बहुत ही टेस्टी लगती है और आपको भी ये पसंद आएगी। इसकी रेसिपी बहुत ही ईजी है। आप गर्म तेल में जैसे पकोड़े और पूरियाँ तलते हैं उसी गर्म तेल में मिर्ची को कट करके डीप फ्राई कर लें और ऊपर से थोड़ा सा नमक डाल लें।
कभी मौका मिलेगा तो हम भी इसकी रेसिपी आपको बताएंगे, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। I hope आपको ये रेसिपी बहुत अच्छी लगेगी। हमारे कॉलेज टाइम में हम इसको ज़रूर नाश्ते में खाया करते थे। आप भी इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें। I hope आपको ये अच्छी लगेगी और अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें ताकि हमारे आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे। Thanks for watching. See you soon in another video.